तो हलो मेरा नाम है अभिशेग और स्वागत करता हूँ एक बर फिर आपके प्यारे स्ट्राइनल जे आर्ट टुरियल्स में सब कैसे हो यार आप सभी लोग आई होप आप लोग अच्छे रहोंगे आपकी पढ़ाई एक दम बढ़ियां चल रही होगी ठीक है बढ़ियां चल करने वाले आज के लेक्चर में पिछले में वह निए अल्रेडी समझा दिया था आपको लोग को कि इंम्यून सिस्टम क्या होता है इम्यूनिटी क्या होती है किनने ट् समझ भेए इतनी बात आज हम लोग शुरू करेंगे और आज हम लोग discuss करेंगे बहुत सारी diseases के बारे में बिमारिया क्या होती है वो सारी चीजों के बारे में आज हम लोग discuss करेंगे लेक्टर स्टार्ट करने से पहले आपको छोटी सी चीज बताना चाहते हूं, छोटा सा अनॉंस्मेंट है, कि हमारा जो JR Tutorials का एप्लिकेशन है, वो लाइव हो चुका है हमारे Play Store के उपर, तो अभी तक अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है, तो जाके पटाक से जाले हैं, तो जरूर से उसको डाउनलोड करके रख लेना, ज्यादा नहीं बस 12 RMB की आप है, और free of cost आप है, एक भी रूपय आपको देना नहीं पड़ेगा, अगर आप मुझसे connect होना चाहते हैं, मुझसे बाते करना चाहते हैं, कोई भी डाउट है, वो आपको, अगर आ आपके मुझे appreciate भी कर सकते हैं, इतनी बाते क्लियर हैं, तो चलो start करते हैं, आज का हम लोग लेक्चर, आज हम लोग को पढ़ना है, diseases के बारे में, यानि बीमारिया, ठीक है, disease का मतलब क्या हो, देखो disease दो वर्ट से मिला है, एक disease, मतलब अगर आप comfortable नहीं हो, ठीक है, अग functioning of the organ and organ system, मतलब अगर आपके body में आपके organ या फिर organ system अच्छे से function नहीं कर रहे, ठीक है, या फिर अच्छे से cooperate नहीं कर रहे है, तो मैं क्या कह सकता हूँ, आप लोग बिमार हो, मतलब आपको कोई ना कोई disease हो चुकी है, इतनी बाते क्लियर है, ठीक है, वैसे मैं चाहता हूँ, congenital disease, जिसके साथ, मतलब जो अपने पास birth से रहती है, जैसे हम लोग ने पढ़ा था उस lesson में Turner syndrome, Down syndrome, ये सारी चीज़े क्या है, जिसके साथ हम लोग पैदा होते है, ठीक है, एसी बिमारिय है, जिससे मैं क्या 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 करते हैं, अपने normal lifetime पे हम लोग acquire करते हैं, ठ acquired disease, ठीक है, acquired disease मतलब क्या, जिससे आप लोग को flu हो गया, ठीक है, flu हो गया, या फिर कभी आप लोग को typhoid हो गया, तो ये सारी चीज़े क्या है, आपने अपने जिन्दगी के time पे हुआर की न, आपको वो disease जिन्दगी के time पे हुआ, ठीक है, तो वो क्या से disease हो जाएगी, acquired disease, हम लोग को mostly, इस disease के बारे में नहीं पढ़ना है, mostly इस lesson में हर कुछ हम लोग को पढ़ना है, acquired disease के बारे में, ठीक है, कितने type के acquired disease है वापस, दो type के acquired disease है, एक है communicable disease, ठीक है, एक है communicable disease, इसको हम लोग infectious disease भी बोलते हैं, मतलब ऐसी बिमारी, जो एक बंदे से, दूसरे पंदे को फैल सकती है, ठीक है, अगर मेरे पास कोई खड़ा है, जुरू नहीं, बहुत सारी तरीके से, एक organism से, दूसरे organism को, अगर कोई बिमारी पैल रही है, ठीक है, तो उसे मैं क्या कहूंगा, communicable disease, और जितने भी communicable disease है, सब कुछ pathogen की वज़े से होता है, ठीक है, सब क non-communicable disease, मतलब ऐसी disease, जो आपके body के अंदर, एक person से दूसरे person नहीं फैलेगी, ठीक है, जैसे cancer हो गया, तो cancer साथ में बैठके खाना खाने से नहीं फैलेगा, ठीक है, तो जो non-communicable disease है, वो किस के अंदर रहेंगी, इस वाले topic के अंदर रहेंगी, ठीक है, तो non-communicable disease और उसी disease को हम लोग क्या कहते हैं, non-infectious, ठीक है, इतनी बात है, तो हम लोग ने type पढ़ लिए, कितने type के disease होते हैं, अब देखते हैं, कौन-कौन से disease को हम लोग इस lesson में discuss करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, malaria के बारे में, बहुत सारे लोग को हो जाती है, बहुत सा असके पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, elephant今 का नाव है, यह इन्सानों में होती है, elephants में नहीं होती है, उसके बाद typhoid, ठीक है, typhoid के बारे मुंपढ़ेंगे, यह आ वह लोग मैं सुना वहाई, भloud common disease है, malaria बहुत ही common disease है, ठेक है, उसके बाद pneumonia, common cold के बारे में discuss करेंगे जो कि पिछले दो साल से काफी जादा फैला हुआ थो अभी भी शायद बढ़ रहा है ठीक है वापस बढ़ रहा है जिसे हम लोग कोरोना वाइरस भी क्याता है तो वह भी किसके अंदर आता है common cold के अंदर आता है हलाकि यह common नहीं रहे चुका है आजकल मतलब common नहीं रहे चुका है बहुत सारे लोग को हो जा रहा है बट इसके वाईसे बहुत सारे लोग की जाने भी जा रही है ठीक है तो इसको भी हम लोग study करेंगे थोड़ा सा और उसके बाद हम लोग deeply study करेंगे हमारी दो important disease that is cancer और AIDS के बारे में ठीक है cancer और AIDS को हम लोग थोड़ा जादा deeply discuss करने वाले ठीक है किसके अंदर बहुत सारी चीज़े दी हुई है इतनी बात है क्लियर है ठीक है तो आव सबसे पहले हम लोग disease आदेगो आशा इन disease को ना मैंने कुछ groups में बाट दिया देगो जो सबसे ऊपर पहली दो disease है वो protozoa की वज़े से होती है ठीक है इसलिए उसको protozoa disorder भी बोल सकते है फिर protozoa disease बोल सकते है तो पहली की जो दो disease that is malaria और amoebiasis यह क्या है protozoa disease फिर उसके बाद आप लोग ने 11 में 11 में जब आप लोग ने पढ़ा होगा अगर आपने पढ़ा है तो उसमें आपको याद होगा कि एक फाइलम हुआ करता था अपना फाइलम था तो उस कि ग्रुप में जो एनिमल्स है न वह अनिमल्स यह बीमारियां कॉस्ट कर रहें बताऊंगा आप लोग कौन से अनिमलस है उनकी वज़ए से विमारिया और एक निमोनिया होते जो क्या करेंगे हमारे दिसी कॉस्ट करेंगे दो बैक्टियर्स हम लोग पड़ेगे फिर एक है हमारा रिंग वार्म रिंग वां किसके नदर आएगा फंगल डिसॉर्टर में तो एक से फेस्टी पादे ये किसकी वज़े से होता है, ये हमारे ही cells के वज़े से होता है, हमारे जो cells है न, वो बागी हो जाते है, मतलब खुदी cells, खुदी के cells को खराब करने लगते हूं, बताओं का तुम लोग को क्या होता है cancer के अंदर, ठीक है, इतनी बात है clear है, तो आओ सबसे पहले हम लोग डि प्लाजमोडियम नहीं है, मतलब वो क्या कर रहा है, चीजों को carry करके चल रहे है, वेक्टर मतलब क्या, कि जो एक जगह से चीजों को उठा है, और दूसरी जगह पर चीजों को रखते, ठीक है, जैसे आप लोग रिक्षा में जाते होगा यहां से वहां, तो रिक्षा क्या मॉस्किटों के काटने से हमको malaria होता है, क्योंकि जितने भी male मॉस्किटों होते हैं, जनरली वो हर भी वोरस होते है, जनरली वो पेड़ वेड़ पे रहते हैं, पेड़ वो चीजों खा लेते, लेकिन female जो मॉस्किटों होती है, उनको fertilization के लिए human blood की जरूत होती है, इसके लोग क्या करते हैं, जो female मॉस्किटों हमें काटते हैं, समझ भारी वाल, तो कौन से female मॉस्किटों, प्लास्मोडियम का ये वेक्टर बनती है, जिके कौन है ये, एनाफुलीज, जिके एनाफुलीज मॉस्किटों, इसका protozoa, जो पढ़ा होता है, इस एनाफुलीज मॉस्क प्लास्मोडियम मलेरिये और उसका बाद है, प्लास्मोडियम वाइवेक्स, ठीक है, ये चार प्लास्मोडियम है, जो मलेरिया को कॉस्ट करते हैं, ठीक है, ये चार प्लास्मोडियम है, जो क्या करते हैं, मलेरिया को कॉस्ट करते हैं, और इसमें से जो फैलसी पैरियम है, करना रही है गलती से तो यह इससे इंसान की डेथी हो सकती है यह सबसे जाधा डेड़ी को मलेरी यह इतनी है क्लियर है कौमणली किसके वजह से होता है तो मतलब यह जो पारा साइट से रमलों चुंपना ऊप्रोटने अपने प्रोटोजवाब यह किस के ओपर जाकर रहा है किसके बॉड़र ऑड़े के अंदर रहा है उसको मैं क्या कहूंगा they are the host, तो malaria के दो type के host है, इन plasmodium के दो type के host है, एक host होगा that is primary host एक host होता है that is primary host और एक होता है that is secondary host, तो तुम्हें क्या लगता है, कौन primary host होगा, हम primary host है, ठीक है इस plasmodium के हम primary host है, या फिर mosquito primary host है, हमको लगता होगा कि हमए प्राइमरी होस्ट कोन चाहिं ठिक मुस्की टो इसा कैसे कैसे डिसाइड हो ग में यह है यह रही हो चुर रही हो जसके अदर एक सेक्ष्वल रेप्रोड़क्शन हो रही हो इस लिए इसका प्राइमरी होस्त है और इसका स्टेकंटरी होस्त है वो क्या है आपन लोग यानी हुमन इतने बात है समझ में आगा अब इसका लाइफ सैगल के साथ कैसे एक यूमन के बॉड़ी में जाता है फिर कौन-कौन से वहाँ पर development stage दिखाता है फिर कैसे फिर यह किसके अंदर जाएगा अपने malaria के अंदर जाएगा और उसके अंदर कैसे यह sexual reproduction करेगा वो हम लोग को एक mosquito आया और उसने आपके skin के layer पर आपको क्या किया काट लिया जैसे उसने काटा जैसे उसने काटा उसने कुछ plasmodium के sporozoids एंटर कर दिये कुछ organisms तह से यहाँ पर दिख रहा है यह सारे इस आर्थ इस आर्दा sporozoids इतनी बात है clear रहे चीक है अब यह sporozoids सबसे पहले कहा आप देखो मैंने आप लोग को last वाले lecture में समझाया था कि जैसे यह blood mentor करेंगे macrophages और neutrophiles आ जाते हैं इंके लड़ने के लिए इंके इंसे लड़ने के लिए फटाफट कॉन आ जाता है macrophages और neutrophiles आ जाएंगे चीक है तो अब देखो एक एक बात और सुन लो कि यह जो plasmodium के बैक्टीरिया होते चैके बैक्टीरा तो नहीं बोल सकते जो plasmodium के हमारे प्रोटोजोह होते यह three time faster होते चैके इनका movement three time faster होता है किससे हमारे यह ब्लड में रहते हैं यह घुच जाते हैं किसके अंदर लिवर के अंदर यहां पर तुम लोगों में डियाग्राम बनागा समझाओ देखो सबसे पहले एक मॉस्किटो आया ठीक है उसने आपके अपके ब्लड के अंदर इस प्लाजमोडियम को पता है कि अगर मैं ब्लड में जाधा टाइम तक रहा तो निउट्रोफिल्स आजाएंगे तो यह किस के अंदर गुट जाता है लिवर के अंदर तो अब यह है इससका गोला सा वहाँ पर यह एक ऐसा गोला सा स्टूचर फॉर्म करदेगा तो यह वहांPere क्या कर देगा एक ऐसा गोला सा श्ट्रुक्चर को डे säga श्ट्रक्चर को क्या करते हैं इसको हम लोग कहते हैं शाई जॉं ठेकर इसे हम लोग kya क्या घेते हैं शाई जॉं अब यह साइजॉंड के अंदर क्या होगी है साइजॉंड के अंदर होती स्ट्रक्चर को मैंने क्या बोला इसको मैं कहूंगा इस पूर्ट है इतनी बात कुलियर एद यह क्लियर है यह क्या बना लेगा इसके अंदर क्या होती है multiple fissure इसके अंदर क्या होती है multiple fissure मतलब यहां पर ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे बहुत सार यहां पर कैसे बनाए चलो इसको मिटा जाते हैं आपके, यहाँ पे ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे क्या बन जाएंगे, छोटे-छोटे प्लाजमॉडियम बन जाएंगे, क्योंकि इसने क्या किया है, multiple fission, इन छोटे-छोटे certain प्लाजमोडियम के स्पोरोजोइट इंटर कर दिया आपके बॉडी के अंदर एंटर वो जैसे इस्पोरोज़ज्ड आपके बॉडी के अंदर रहे और वह जैसे ही इस इस जञाधा तेयर तक रहते उसके ओपर कौन आटेक करता न्यूट्रोफिल के अंदर और लिवर्स के अंदर क्या पढ़े होते हैं हेपाटिक विपाटिक सब्सक्राइब डिटें आप टिक दें ऑप ट्रूसर गोला गोला सा structure form करने लगता है, जिसे हम लोग क्या कहते है, sciont, ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते है, sciont, तो इसको मैं यहाँ move कर दूँ, ठीक है, इतनी बाते clear है, structure का हम लोग क्या कहेंगे, sciont, clear है, अब ये sciont के अंदर होगी multiple fission, multiple fission होने के बाद, यह किसमें convert हो जाएंगे, mirrorzoids, एक सब्सक्राइब, यह किसमें convert हो जाएंगे, mirrorzoids में, अब यह जो mirrorzoids है, यह आजु बजू, for example, यह mirrorzoids है, तो यह किसी दूसरे आगे चलके, hepatic cell के अंदर enter करेगा, ठीक है, इसके आजु बजू तो दूसरे hepatic cells है, उनके अंदर क्या करेगा, यह enter करेगा, और उनके अंदर भी, ठीक है, उनके अंदर भी same चीज़ होगी, वहाँ लूँ क्या बना लेगा, size hunt बना लेगा, ठीक है, पिर क्या करेगा, multiple fission करते रहेगा, और ऐसा multiple fission करते, वो जितने भी hepatic cells है, उनको दिस्टॉइ करना चालू कर देगा, इतना होने के बाद, यह मानेगा नी, यह वापस किस के अंदर घुशेगा, blood vessel के अंदर, for example, this is blood vessel, और blood vessel के अंदर क्या होता, RBC? ठीक है blood vessel के अंदर क्या होता है RBC अब ये किसके अंदर घुज जाएगा RBC के अंदर और RBC का nutrition लेकर ये वापस क्या होना चालू हो जाएगा divide करना चालू हो जाएगा यहां पर लिखा यह आप किसके अंदर घुज गया एक ट्रोफो जायोट ठीक है इसे हम लोग क्या करते हैं ट्रोफो जायोट ठीक है इतनी बात है clear है अब ये ऐसे ही क्या करेगा ऐसे दूसरे RBC के अंदर घुसेगा और जो पहले वाले RBC तो उसको क्या कर देगा destroy कर देगा समझ मारी मतला उसके अंदर भी क्या बनेगा साइजॉंट बनाएगा ठीक है इरित्रोसाइट है तो इरित्रोसाइट के अंदर भी क्या बनाएगा similar similar इसके अंदर भी क्या बनाएगा साइज करेंगा है और पिशांट होगा और उसके बाद का व knerag मल्टीपल फिज conflicting होने के बाद यहां से क्या होंगे गए और यह किसी दूसरे रवी चिक के अंदर घुसके के उसके अंदर भी जात कर देगा साइशांट कर ейगा अब देखा इतना होने के बाद ये सारे के सारे RBC को damage नहीं करता इसको पता है कि अगर ये सारे के सारे RBC को damage कर दिया न तो human मर जाएगा, इंसान मर जाएगा, सही बात है और अगर इंसान मर गया, तो ये bacteria भी तो मर जाएगा तो इसको इंसान को मरने नहीं नहीं है, तो यह क्या करेगा, यहाँ से इसके बाद दो रास्ते, यह तो यह normally RBC को destroy करता रहे, जो कि यह करना नहीं चाहता, अब यह आगे चलके क्या form करेगा, यह आगे चलके gameto fight form करेगा, यह आगे चलके gameto fight form करेगा, देखो मैंने आप अब इसके बाद इसको अगर sexual reproduction करना है तो इसको बनाना पड़ेगा गयमेट बनाना पड़ेगा गयमेट जो बनाता है उसे हम लोग क्या केते हैं गयमेट टो इसके आगे यहां से एक male gametophyte और एक female gametophyte ठीक है? यहाँ से क्या बच जाएगा? देयन दो यहाँ से male and female gametophyte समझा इतना? ठीक है? एक male और एक female gametophyte यहाँ पर बन जाएगा समझा? ठीक है? clear है? इतना समझा? अब देखो यह gametophyte अब इसके अंदर यह नहीं हो सकता तो अब इनको वापस जाना पड़ेगा किसके अंदर मॉस्किटों के अंदर तो अब यह वापस चला जाएगा ब्लड के अंदर और ब्लड पे वापस किसके पास चला जाएगा स्किन के पास अब इस स्किन के पास अगर इसको कोई दूसरा मॉस्किटों काटता है तो यह जित मॉस्कृटों की गट की अंदर एक एक मेर्ट ना चला जाएगा इसी माइक्र इसी वैक्त मॉस्कृटों की सलाइवरी ग्लैंड में किसके अंदर चला जाएगा वापस वापस सलाई सब्सक्राइब और वही से जब वो मॉसकुटों आपको वापस काटेगा तो यह वापस पॉरोजाइट इस डियाग्राम को देख लो इस डियाग्राम में भी सब दिखाया हुआ है ठीक है थोड़े अच्छे तरीके दिखाया हुआ है तो यहां पर थोड़ा सब खिजडे सबस्क्राइब तक अब भी सबस्क्राइब करते हैं इस डिखाया है तो यहां पर किस्वी गूटे है इसमें गुटे है इरीथरोशाइट में यहां पर सबनाते हैं और उसके बाद क्या बनाएंगे मोळॉजड ठीक है और उसके बाद क्या बनाएंगी लोग उसके बात फिर किसमें घुसेंगे लोग इृत्रोच्ण में ट्रोअ도 उतनी बात रेल ट्रोफोफोजड बनाने के बाद यहां पर एक डोसेजए और एक और यहाँ पर यहाँ पर एक और एक फीमेल गेंट वह मतलब वह आगे चले क्या बनाएंगे गैमीट वाले और फिर यह दो वापस आपको काटा और यह वापस किसके अंदर गुज गाया, इस mosquito के अंदर गुज गै, अब इस mosquito की mid gut में, वापस किया फोर्म होंगे, जो जितने भी gamitofite ते, यह सारे क्या हो जाएंगे, beloved बनाने के वांएंगे, गै submitted बनाने के वाज वापस किसके अंदर चला जाएगा, इस salivary gland of mosquito, इस mosquito की saliv ही क्मैरी ग्लैंड में वापस वो अंतर कर जाएगा समझमेंहाओом कुछ नहीं था यहां से यहां से इसके अंदर सॉइकल चलिए उसमें क्या हो रहा है एसेक्शवल रिप्रेट छोच्चन कहां पर हो रहा है आपकें he जो प्राइमरी होस्ट टीक है जो समझ में आ गया को इच्ट जो बिमारी है ठीज एम्यो ब्यिए सिस्के अंदर होता क्या है बड़ी सीपल बीमारी एंडर होता क्या है इसके अंदर किसकी वज़ा से होता है पहले यह देख लो यह होता है एंटामीबा हिस्टोलियाटा ठीक है किसके वज़ा से होता है यह एंटामीबा हिस्टोलियाटा ठीक है अब यह कैसे हो रहा है देखो for example किसी person को amoeobiasis का infection है ठीक है मतलब उसकी body में पहले से क्या present है anti-amoeba histoleata present है तो मैं आपको समझाता हूँ कि इसकी life cycle कैसी है जी कैसे एक जर एक organism के body से दुसरा organism में जाएगा तो for example this is the person जो कि खुश बिलकुल भी नहीं है ठीक है खुश नहीं होना चीज़ को यह दुखी है क्यों दुखी है कि इसको infection हो चुका है इसको हो चुका है M.E.O. B.S.S. ठीक है तो अब इस person को क्या हो चुका है M.E.O. B.S.S. इतनी बात है clear है ठीक है इतना समझ में आ रहा है आप लोग को अब क्या होगा इस person के ठीक है it is the infected one it is the infected person इस person के poop में ठीक है poop समझते हो ठीक है जिसको हम लोग बोलते है potty प्यार से वासा में ठीक है समझते हो ना तो इस person के poop में यहां पे ठीक है इस person के poop में इस जो बैक्टीरिया है इस बैक्टीरिया का जो जाइगौट फॉर्म होगा वो इसके अंदर प्रेजेंट रहेगा समझ रहे हो क्या इसके अंदर प्रेजेंट रहेगा इस और गेनिजम का जो जाइगौट फॉर्म है यानि उसको हम लोग सिस्ट बोलते हैं ऐसा कुछ ऐसा स सिस्ट प्रेजेंट रहेगा और यह सिस्ट में कितने न्यूक्लेस रहेंगे चार न्यूक्लेस रहेंगे इसलिए मैं इसका नाम देता हूं टेट्रा nucleated ठीक है, it is tetra nucleated cyst, ठीक है, it is tetra nucleated cyst, यह किसके अंदर present है यह इस person के poop के अंदर present है, यह नि fecal matter के अंदर present है, जब अब इस person ने for example क्या बोलते है, ऐसा कर दिया बाहर कहीं पर जाके, ठीक है, शौच कर दिया बाहर कहीं पर जाके, खुले में इसलिए शौच नहीं करना चाहिए, तो इसके उपर आएंगी मख्या, ठीक है, कोई मख्या है इसके उपर और इसके उपर क्या करने लगी वो, for example इसको उसने, मख्यी ने उसको touch कर दिया, ठीक है जिसके वैसे, यह जो cyst था, ठीक है, जो cyst था, यह इसके मूँ में आके लग गया, अब यह मख्य उड़ी, ठीक है, अब यह मख्यी उड़ी और आपके किसी खाने में जाके बैट गई, जो सड़गों पर खाना मिलता, for example, समोसे पर जाके बैट गई, ठीक है अब लोग खाते हों, समोसा, यह एक समोसा है, जिस पर यह मख्यी जाके बैट गई, और इसने क्या किया, अपना जो cyst था, ठीक है, इसके पास जो cyst प्रेजेंट था, वो किसके उपर डाल दिया, इसने इस समोसे को उपर डाल दिया, इस समोसे को वापस किसी परसन ने खा लिया, और इसको वापस क्या हो गया, इस amoebiasis का infection हो गया, अब इसमें होता क्या है, जब यह जब बिमारी किसी function को होता, किसी person को होता है, तो वो infect करता है, उसके, आपने बोल सकते, large intestine को, ठीक है, वो किसको infect करता है, उसके, large intestine को, तो for example, यहाँ पर मैं एक large intestine बना रहो, it is the large intestine, ठीक है, यह large intestine है, तो large intestine में जाके वो क्या कर रहा है, effect कर रहा है, तो यहाँ पर, आपका यह nucleated cyst गया, tetra nucleated आपका यहाँ पर, cyst गया, और इसने क्या किया, खुद को दो form में convert किया, ठीक है, इसने क्या किया, खुद को, दो form में convert किया, दो function इसके, ठीक है, एक इसने क्या किया, अपने form को थोड़ा बड़ा बना लिया, ठीक है, अपने structure हो क्या किया, थोड़ा सा, तो उसagain का जो टीखल मैकर है जिकि यानि जो फूफ है उसके अंदर ब्लेड दिखने लगता है इसलिए इस भीमारी को विलड़ी डाइरिया भी कहते हैं इतनी बसे क्लिर है क्यों कि उसका जो बहुत जो बोल से चला जाएगा और फिर किसी को infection कॉस कर सकता है समझ बारी बाद इस दिल्व लोग कहते हैं कि जर्ड़ली ओपन एरिया में अपना ये शौच नहीं करना चीए जनरली इंसाइड में करना चीए ये बात ये बाते के लिए रहे समझ मैं इतना समझाए इतना चीए इस रूट को क्या कहते है अच्छा एक और चीज़ है इस रूट को क्या कहते है यहां से आपके माउथ में जाना चीए मतलब कोई भी चीज contaminated हो गया water contaminated हो गया food contaminated हो गया because of your fetus इसको हम लोग कहते है प समझ में इसको समझ में जाना है इसको में मुर्ण हो गेते हैं इस समय के अरिया आते हैं यह भी से सम्झ में आ रही है इतना … जैरboys कि नेक्स आम लोग आते है है that is Helminthic disease के तरफ, Helminthic disease मतलब क्या, मैंने आप लोग को बताया था, कि जो Ask Helminthus वाले group वाले criteria होंगे, ठीक है, जो group वाले organisms होंगे, वो cause करेंगे कुछ ना कुछ बिमारिया, ठीक है, तो जब आप लोग ने, I guess, जब पढ़ा होगा, Ask Helminthus, तो आप लोग ने उसमें पढ़ा होगा, एक organism होता है, जिसको हम लोग बोलते है, एक पतलस organism होता है, जिसको हम लोग बोलते है, जिसको हम लोग बोलते है, जिसको हम लोग बोलते है, वो male अलग होता है, female की body थोड़ी सी बड़ी होती है, इसको हम लोग बोलते हैं एस कई जो हूंक है नाव में ऑनाक एक इtimer है अब है आप लोग होस्त के बारें पढ़ए तो जनरीर हो सकते न एक primary host, एक secondary host प्राइमरी host वो मतलब जिसके अंदर sexual reproduction हो रहा है, secondary host वो मतलब जिसके अंदर sexual reproduction ना फिर कोई with reproduction रहा हो रहा हूँ, उसकाँ लोग बोल सकते हैं कि यह secondary host है, लेकिन asqueries की बात करूँ, अगर मैं asqueries की बात करूँ, तो asqueries इसका primary host secondary host हर एक host सिर्फ और सिफ यूमन से प्यार करता है वो सिर्फ और सिफ यूमन के बॉड़ी के अंदर रहता है वो और किसी के अंदर नहीं जाता मतलब उसका इस दुनिया का एक मात्र होस्ट क्या है इंसान चीक है यहां पर मैंने लिखा हुआ है इसका primary host क्या है है यूमन डाट इस कहां और यूमन में कहां प्रेजेंट होता है यह स्मॉल इंटेस्टाइन में कहां प्रेजेंट होता है इतनी बात है क्लियर है किसके बज़े से कॉज होता है यह तो वही contaminated food and water यानि आपका फीको-oral-root फीको-oral-root ठीक है आपके फीकल-matter की वज़े से आपका food contaminate हो गया या फिर आपका जो water है वो contaminate हो गया तो उसकी वज़े से एक जगा से दूसरे जगा के बॉड़ी में फैल सकता है से मवेसे होता है इसका भी जो जनरली फीकल-matter होता है किसी परसन का जो as-cariousness से पीडित है जो चुका है उसके fetal-matter में उसके fecal-matter में इसके cyst present होंगे तो उसके cyst उसके fecal-matter से किसी दूसरे जगा पर क्या होंगे ट्रैवल होंगे समझ मेरी बात अब चाहे water contaminate हो चाहे जैसे flood आ गया तो water क्या हो गया contaminate हो गया वही water आपके घर पे पीने के लिए आ गया for an example गंदा पानी आ गया आपके घर पे पीने के लिए फिर आपका जो food है जैसे कोई भी चीज थी वह उड़ उड़ के आपके food में चली गई समझ मेरी बात तो उसके वैसे आपका food भी contaminate हो सकता है तो contamination of food and water की वज़े से ये विमारी होती है इतनी बात एक लिए रहे ठीक है फिर अगर में बात करूं इसके symptoms की तो इसके symptoms में क्या होते है जनरली क्या होते है इसके symptoms में साने लगते है जैक आपकी बॉडी में आपकी वॉड़ी के अदर आपकी जो इंटेस्टाइन डिवाल में सब्सक्राइब अपनाना गुसा गिर रखे रहे तकि गिरना जाए इंके सर के ऊपर ना हुक्स लगे रहते हैं अगर आप लोग ने पड़ा होगा तो शायद इनके ऊपर हुक्स लगे रहेते हैं यह हुक्स के द्वारा वहाँ पर होल्ड हुए रहते हैं चीक है इतनी बाते क्लियर है और कभी-कभी ऐसे लोग कर देते हैं इंका संक्या है इंकी जो इतनी बढ़ जाती समाल इंटस्टाइन में अगर आप मेडिसीन नहीं लोगे होगे यह आपकी इंटस्टाइन को ब्लॉक कर देंगी एकदम से और कभी-कभी कुछ तो यहां पर हमारा क्या ख़ता है अगर में नेक्स बात करूं नेक्स का है हमारा एलिफेंट इस जिसमें आप लोग को बोला था कि यह इंसानों के अंदर ही हो रही है तो होता कि जनरली आपके इंसान जो थे उसकी जो लोगर बॉड़ी पार्ट्स होते है वो क्या हो जाते है जनरली फूल जाते है उसकी साइस बड़ी हो जाती है विकॉज एक बैक्टेरिया तो हम लोग नहीं बोल सकते है जिसका नाम है वुचरेरिया बैंकरफ्टी जिसका नाम क्या है वुचरेरिया ब्रैंकरफ्टी और एक और होता है वुचरेरिया मलाई ठीक है वुचरेरिया ब्लड विसल होती है, सबको पता है, ठीक है, हमारे बॉड़ी के अंदर ब्लड विसल होती है, तो मैंने आप लोगों पढ़ाया था, ठीक है, ब्लड विसल से ब्लड कभी नहीं निकलता, ठीक है, ब्लड विसल से एक दूसरा फ्लूइड निकलता है, हमेशा, ठीक है, जिसको म क्या केथा हूँ live विस्ट अिपी उस्को मैं क्या कैता हूं लिंफ juicy वेसल डिंटेटिशिश्प निकल रहा है वापस किसके दर चला该 ब्लड व Only Till is अता है और इस पोजुशन को ब्लॉक कर देता है वापस किसके अंदर चला जाता है आपके ब्लड dal meat ब्लॉक कर देता है मतलब यह जाके ब्लॉक करता है lymphatic vessels को किसको ब्लॉक करता है यह lymphatic vessels को इतनी बात क्लियर है lymphatic vessels को ब्लॉक कर देगा आप देखो यहां से आपका वुच्रे एरिया हो जाता है जिसको फैलियरैसिस हो जाता है उसको जो लोर अब्डमिनल वाला एरिया है जिक है मतलब नीचे वाला जो लोर वाला पार्ट है पैर हो गए जिक है मेल्स में जो पीनस होता है स्क्रॉटम होता है वो भी क्या हो जाता है फूल जाता है इसकी वज मॉस्किटों की बज़े से आपके बॉडी के अंदर एंसर्ट करता है इतने बादे क्लियर है ठीक है नेक्स्ट आजाओ नेक्स्ट आपके बैक्टेरियल चीक है यहाँ पर हल्मेंथिस खतम हो गया आपका बैक्टेरियल शुरू हो रहा है बैक्टेरियल हम लोग सबसे पहले चिक है और बैक्टेरिया का नाम क्या है आप स्ब्सेंस के लाकी स्ब्सेंड को सकते मिन चैक इतके मैं बाद चैके राइनगे सकते यहां एल चैक रिमिनेटेर और थूसे यह कंटामिनेशन होता है चाहिए इतनी बाते क्लियर है अगर मैं सिम्टम्स की बात करूँ तो सिम्टम्स कौन से होते हैं that is sustained fever चाहिए sustained fever मतलब चाहिए आपको continue fever आता रहेगा चाहिए फिर किसी-किसी बहुत ही अम लोग ऐसा बोल सकते ही बहुत ही severe case के अंदर intestinal perforation मतलब क्या छेद हो जाता intestine के अंदर किसी-किसी extreme test में typhoid की वजह से आपके intestine के अंदर छोटे-छोटे holes भी हो जाते हैं इतनी बात है clear है इसका test आपको पता करना चाहिए वाइडल या वीडियो जो भी आप पढ़ते रहोगे वाइडल टेस्ट से हम इतना ढें आगे बाडें next question that is pneumonia चोन से ने सुना और pneumonia और Haemophilus influenza अब आप लोगो नाम सुनके लगता ओगा हँंद हकोट करता है नहीं इस क्या से नाप खरता है टीघह तो बैक्टेरिया है एक आपके Streptokokas आप निमोनिय ना भी निमोनिय तो निमोनिय कॉस्ट कर रहा है और एक ना एक का HEMM ochelas sa sa करते हैं कॉस्ट करते कैसे एक दुसरे से एक जगह से दुसरे जाता है जासे फ और एक्जいलाब किस लिए तो अगर वह बंदाि ऑच्छोंड़ करेगा अगर उसके जो body से droplets निकलेंगे और वो कुछ time तक air में रहेंगे, ठीक है, कुछ time तक वो क्या करेंगे, air में रहेंगे, अगर उस air को किसी दूसरे ने inhale कर लिया, ठीक है, अगर उस air को किसी ने क्या किया, दूसरे ने inhale कर दिया, तो उसके body के अंदर भी ये bacteria क्या हो जाएंगे, घ लोग क्या कहते हैं मतलब एक जगह से एक ड्रॉपलेट के तुरू तो उसके ड्रॉपलेट के तुरू दूसरे को फैल रहा है तो इसके शिंटम्स क्या है इस चिल्स ठीक है आपको बहुत ज़्यादा थंडी लगने लगी की फिर फीवर ठीक है अल्वी ओलाई फिल्ड विद करते हैं और यहां से वहां ट्रांसफर करते हैं तो अब आपके इस निमोनिया के अंदर जो अल्वी ओलाई होते हैं उसके अंदर फ्लूड भर जाता है पानी भर जाता है जिसके वज़े से आपके बड़ी के अंदर ऑक्सिजन की कमी देखने मिलती है और ऑक्सिजन की कमी क वज़े से आपके जो उंगलिया होती है यह इसका कलर या तो ब्लू होने लगता है या फिर ग्रेश होने लगता है तो आपको ब्लूइश और ग्रेश और नेल्स देखने के लिए मिलेंगे समझा इतना निमोनिया समझा नेक्स आम लोग पढ़ेंगे यह पंगल इंफेक्शन फंगल इंफेक्शन में लोग एक ही पढ़ना है यह बच्पन में बोलता था यह यह मजबूर है पर आप नहीं रिंग लगाओ खुझली बगओ ऐसा कुछ आता था ना वह किस के वाज़ोता था इसको मुलग क्या कहते है갔ो किड़ा है जो रिंग शिप में आ गया है या फिर सम्गॉ Ecuador यह जीसा स्ट्क्चर फोरं कर दिता है कौन-कौन से बघ्र की वाज़ोता है तो ťी टीट के है एक होते हैं, एपिडर्माटोफाइटन, एक है एपिडर्माटोफाइटन, एक है ट्राइकोफाइटन और एक है आपके माइक्रोस्पोरम, तीन है, एक है एपिडर्माटोफाइटन, एक है आपके ट्रॉपोफाइटन, ठीक है, ताइकोफाइटन, और एक है आपके माइक्रो स्पोरा में इतनी बाते क्लियर है और इनको help कौन करता है grow होने में इनको help करता है that is आपका heat and moisture अगर आपके body के अंदर heat और moisture है ठीक है अगर आपके body mainly ज्यादा time तक यह क्या बलते इतनी बाते क्लियर है समझा normal है ज्यादा कुछ नहीं पढ़ने है आप लोगो बहुत ही चोटे-चोटे diseases है ठीक है इतनी बाते क्लियर है और हमारा next है that is viral disease viral disease हम लोग स्टार्ट किया फंगल में एक ही ता viral disease में that is common cold ठीक है जो हम लोगो जनरली सर्दियों के टाइम पर हो जाता है जिसके वैसे हम कुछी आने लगती है कफिंग आने लगती है common cold ठीक है तो यह किसके वैसे होता है virus की वैसे होता है कौनसा virus है that is rhino virus कौनसा virus है rhino virus आज के टाइम पर या पिछले दो साल चे जो अपना coronavirus फैला हुआ है न ठीक है वो भी इसी का पार्ट है तो इसको अब लोग ब्रैकेट में आपे coronavirus भी लिख सकते हो समझ रहे हो चीक है समझ भे हो तो coronavirus भी इसी राइनो वाइरस का ही एक टाइप है समझ मेरी बात और यह राइनो वाइरस से क्या होता है कि इसका जनरली कोई दवा नहीं है यह जनरली कहां इंफेक्ट करता है आपके अपर इंफेक्ट करता है ते करता है इसके symptoms क्या है that is runny nose आपको कफ हो जाएगा red eyes आपकी आखे लाल हो जाएंगी समझ मेरी बाद तो यह सारे क्या थे यह क्या थी common cold के symptoms से इतनी बात है क्लिए रहे next हम लोग क्या start करना है जो हमारा आजो वापस देख लो कौन कौन से चीज़ा हम लोग ने discuss कर लिए ठीक है हम लोग लोगने malaria को discuss कर लिया malaria को discuss कर लिया amoeba 002 को discuss रिया elephant juices को discuss कर लिया typoid pneumonia ring warm discuss कर लिया और common cold तक discuss रिखे ठीक है next हमारे दो टापिक है that is cancer और इट्स ठीक है यह थोड़ से बड़े टॉपिक है तो इसको हम लोग किसी next lecture में continue करेंगे I hope आपको आज के इस lecture में यह सारे diseases के बारे में information मेली होगी कुछ नया आपने सीखा होगा इतनी बाते clear है तो हम लोग next lecture में start करेंगे हमारा cancer और AIDS वाल टॉपिक ठीक है तो मिलते हैं next lecture में इस वीडियो को like जरूर से कर देना चाहला को subscribe कर दो अगर नहीं किया है तो ठीक है चल्दी से subscribe कर दो और bell icon को भी all पे set कर देना क्योंकि जो आने वाले वीडियो से हैं वो आपको मिल सके इतनी बाते clear है चेक है तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए keep studying